Hello Everyone, Welcome to Quant Study आज हम करने जा रहे हैं percentage का final part जो कि हतास का third part और इसके साथ आपका percentage chapter खतम हो जाएगा शुरू करने से पहले मैं चाहूंगा कि आप लोग हमारा YouTube चैनल को subscribe करें इसके लाब हम Facebook और Instagram पर भी active हैं ये रहे आपकी स्क्रीन पर उनके links जैसे कि आपको पता है ये third lecture है तो इससे पहले दो lecture जिन लोगों ने attend नहीं किये मेरी उन्चे request है कि आप उन दो chapters को जाके देखिए उन्हें समझिए और उसी के बाद इस chapter को continue किये उन दो chapters का link जो है उन दो videos का जो link है वो description में provided है तो start करते हैं ये पिछली जो की day two की video थी उसके related एक question है मैं चाहूंगा कि आप ये question अपनी copies पर no down कीजिए और इसका answer मुझे comment section में post करके बताईए आगे बढ़ते हैं ये रहा आज के session का पहला question Ratio between the expenditure and savings of a man is 5 is to 4 If income is increased by 20% and saving is decreased by 10% then calculate percentage change in expenditure आपको पता है कि एक income जो है वो किस चीज़ से बनती है जैसे for example आप अभी कुछ time के बाद आप भी एक officer scale पे या bank associate scale पे होंगे तो आपकी जो income होगी आप क्या करेंगे उसमें से कुछ खर्चा करेंगे जिसको हम expenditure कहते हैं और जो खर्चा करने के बाद पूरे मंत के बाद जो आपके बास पैसे बचेंगे हम उसको saving कहेंगे तो हम कुछ ऐसा कह सकते हैं कि income is equals to expenditure plus saving income में से ही आप खर्चा करते हैं और जो पैसा बचता है उसको आप saving कहते हैं उसी base पे ये question है वीडियो को pause करें और इसे try करने की कोशिश कीजिए अब मैं आपको इसका answer दिखाने जा रहा हूँ जैसा कि मैंने कहा income is equals to expenditure plus saving अब आपने क्या किया मैंने आपको बताया कि question के last में कहाया कि percentage change बतानी है हमें expenditure में तो जब भी percentage या फिर ratio में आपको answer देना होता है तो आप question की starting से ही assumption पे calculate करना शुरू कर देते हैं आपको exact figure पे काम करने की जुरूरत नहीं होती अब हमने क्या किया expenditure saving की ratio थी 5 is to 4 हमने expenditure को 50 मान लिया savings को 40 मान लिया तो income हमारी क्या होगी 50 plus 40 90 अच्छा अब उन्हें कहा है कि income बंदे की increase हो रही है 20% से मैंने आपको increase decrease का भी बताया था कैसे calculate करना है last video में वही हमने यहाँ पे apply किया इसकी income increase होके होगी 108 पहले थी 90 अब होगी 108 वैसे ही decrease हुआ किस पे savings पे decrease हुआ savings पे कितने का decrease हुआ 10% का same method लगाया और savings आगी हमारी नहीं 36 अब क्या किया हमने एक वैसा ही box बनाया यहाँ पे savings लिखती है new saving है 36 पुरानी थी 40 new income है 108 पुरानी थी 90 और पुराना expenditure था 50 अब 108 से हम 36 माइनिस करेंगे तो हमारे पास new expenditure आ जाएगा बिलकुल आ जाएगा यही चीज मैंने यहाँ पर mention की है अब change in expenditure क्या होगा 72 था नया expenditure 50 था पुराना expenditure यानि कि expenditure 20 units increase हो रहा है और हमें वही percentage change बचानी है तो numerator में आ गया बाइस unit यानि कितना change हुआ denominator में आ गया old expenditure यानि 50 units 100 से multiply किया और 44 परसेंट आ गया हमारा answer next question पर चलते हैं in a school there are 15 more girls than boys हमें नहीं पता total कितने girls है total कितने boys है हमें बस इतना पता है कि लड़कियां जितनी भी है वो लड़कों से 15 जादा है ठीक है अब इस question को वीडियो को pause किजी अगर आप try करना चाते हैं question को अब मैं आपको इसका solution दिखाने जा रहा हूँ हमने क्या किया boys को b ले लिया girls को b प्लस 15 ले लिया अब आपने देखा कि हम boys में 16% का increase करेंगे वो 1.6 b बन जाएगा girls में हम 10% का increase करेंगे तो वो 1.1 b प्लस 16.5 अब देख रहें बहुत सारी calculation points में आ रही हैं तो हम b नहीं लेंगे हम ऐसा करते हैं b की जगा 100 b ले लेते हैं 100 b लेने के बाद क्या आगया boys होगे हमारे 100 b girls होगी 100 b प्लस 15 अब इसमें confuse मत हुएगा हमने दोनों को 100 से multiply नहीं किया हमने सिरफ boys को 100 b लिया है girls जो थी वो 100 b से 15 जादा थी यहां 1500 नहीं आना यहां सिरफ 15 ही रहेगा अब 100 b में जब हमने 16% का increase किया यानि boys में 16% का increase किया हमारे पास आगे 116 b या आगे new boys girls में जब हमने 10% का increase किया तो आप देखो के पहले 10% आप increase करोगे 100 b में वो बन जाएगा 110 b अब 15% में आप 10 increase करोगे तो देखिए 15 का 10% क्या होगा 1.5 वही 1.5 15 में आड़ा होगा तो वो बन गया 16.5 तो girls होगी 110B प्लस 16.5 ये है new girls अब उन्होंने question में कहा है कि ये सब करने के बाद लड़कियां अभी भी 9 जादा हैं लड़कों से यानि कि हम girls को boys से minus करेंगे तो हमारे पास क्या value आईगी 9 वही चीज़ की girls को boys से minus किया 9 आया equation को solve किया minus 6B ये point में आ रही है value अभी आपको इसके tension लेने के ज़रूरत नहीं है अभी next लिखते हैं क्या चीज़ है हमने boys को question के starting में क्या लिया था 100B जब हम 100 से 7.5 upon 6 minus करेंगे तो हमारे decimal वाली value सारी हट जागी और हमारे पास एक exact figure आ जाएगी जो की है 125 अगर लड़के 125 हैं तो 125 में आप 15 add करोगे तो लड़के 140 आ जाएंगी बिलकुल आ जाएंगी और total student कितने हो जाएंगे 140 प्लस 125 जो की होंगे 265 और ये रहा हमारा answer next question पे चलते हैं wheat sold by shopkeeper contain 10% low quality of wheat ठीक है ठीक है अच्छा एक कुछ quantity एक shopkeeper ने जो रखी है जो पेची है उसमें 10% थी low quality की तो high quality कितनी होई 90% next line देखते हैं अब हमें उसमें कुछ good quality of quality of wheat add करनी है उस 150 kg of wheat में हमें starting में नहीं नहीं ता कितनी है पर यहां बता दिये कितनी है अब हम इसको रहनी देते हैं क्योंकि end में बूचा है कि percentage of low quantity of becomes 5 अच्छा इन्होंने कहा है कि हमें कितनी quantity good quality की add करनी है कि जो 10% वाली जो low quality की percentage थी वो 5% पर आ जाए अब देखिए हमने इसमें से कुछ subtract नहीं करना हमने सिरफ add ही add करना तो यानि 150 जो initial quantity उसमें भी कुछ 90% low है 90% high है तो हमने 10 ले लिया low और good ले लिया हमने 90 जो की थी original fraction अब उन्होंने कहा कि जब सारा question solve हो जाए उन्होंने end में क्या कहा कि हमें 5% चाहिए अच्छी अगर 5% चाहिए हमें low quality की तो 5% अगर low quality के होगी तो good कितनी होगी 95% वही चीज हमने लिखी अब देखिए उन्होंने क्या कहा है कि कुछ addition होनी है कुछ subtraction नहीं होनी है तो low हम 10 को 5 नहीं बना सकते जो नेया वाला 5 है उसको हम 10 जरूर बना सकते है ठीक है वही इसको हमने 2 से multiply कर दिया low जो quantity बनी 10 और good quantity बनी 190 यानि कि आप देख रहे हो पुराना जो था 150 kg की उन्होंने value दी हुई है अब हमने क्या किया जो ऊपर है जो original है जिसको मैंने red pen से old लिखा हुआ है उन दोनों का sum करो के तो 100 ही आएगा इस 100 की value उन्होंने question में दी हुई है 150 अभी तक हम assumption पे काम कर रहे थे ना अब हमें अगर एक exact value चाहिए तो हमें उसको किसी exact जो यह assumption है उसको किसी exact value से compare करन अब उनने क्या कहा added wheat कितनी है good quality की क्योंकि in the end हमें good quantity पर ही काम करना है हमें total पर काम नहीं करना पहले थी 90 अब होगी 190 तो हमने कितनी good quantity add की 100 units हमने add किये अच्छा अब उपर आपने देखा कि 100 unit की क्या value थी 150 थी और जिससे 1 की value 1.5 वहीं चलो हमें 1 की values को use ही नहीं करना 150 kg यानि कि हम इसमें good quantity के 150 kg add करेंगे तो जो 10% low quality wheat थी वह decrease होके हो जाएगी 9% यह रहा next question आपकी screen पर पेट्रोल का price 25% से increase हुए तो एक कार जो बंदा कार चलाता है उसको कितना कम पेट्रोल को consume करना चाहिए ताकि उसका overall expenditure same रहे अब देखिए expenditure क्या होगा जितना आप पेट्रोल गाड़ी में पेट्रोल डलवा रहे हो मल्टिप्लाइट बै जितनी आप गाड़ी चला रहे हो अगर पेट्रोल इंक्रीज हो रहे है एक्सपेंडीचर इंक्रीज हो रहे है अगर आप गाड़ी जादा चला रह You भी करना पड़ेगा यह common sense की बात है चलिए इस question को try कीजिए अगर नहीं भी बनता तो मैं आपको इसका आंसर दिखाने जा रहा हूँ यह रहा petrol की original price हमने 100 assume कर ली 25% का increase हुआ तो petrol की new price क्या होगी 125 अब इसी से हम एक old consumption निकाल ले अगर हम old consumption को 125 मान लेते हैं तो क्या करेंगे और उसको हम new consumption के time उसको हम 100 बना देते हैं 100 into 125 एक साइड रहा 125 into 100 दूसे साइड रहा तो expenditure हमारा सेम रहा तो हमने सिरफ एक price के दम पे हमने consumption assume कर ली उस consumption को assume करने के बाद उसको हमने उसी price के दम पे decrease भी कर दिया तो अब क्या आ गया old consumption 125 units new consumption 100 units अच्छा percentage decrease कितना और है आपने देखा पहले 125 था अब 100 यानि 25 वाली consumption क्या थी 125 वही हमने 25 नियू मिनिटर में लिखा 125 डियू मिनिटर में लिखा 100 से multiply किया हमारी percentage decrease आगी consumption की 20% यह रहा next question बिलकुल सेम है बस वहाँ petrol था यहाँ पे sugar कर दिया हूँ है और वहाँ पे consumption की बात चल रही थी यहाँ पे भी sugar की consumption की ही बात चल रही है और percentage तो बिलकुल सेम है figures भी नहीं मैंने बदली same to same है यह तो आपसे question हो ही जाना चाहिए एक पर वीडियो को pause कीजिए और इस question को try कीजिए अब मैं आपको इसका solution दिखाने जा रहा हूँ यह रहा solution वही चीज़ लिखी है हमें पता है कि एक packet की price जो है और हम अगर 10 packet ले रहे हैं वही चीज़ हमने की जो हमने पिछले question में की थी old price को 100 माना new price 125 होगी old consumption को हमने new price से compare करके 125 माना तो हमारी new consumption हमें क्या करनी पड़ेगी new consumption हमें old price के जितनी लानी पड़ेगी ताकि इन दोनों का product same आए और हमारा जो total expenditure है वो change ना हो ठीक है old consumption 125 new consumption 100 वही चीज़ आगी 25 से decrease हो रहा है reduction कितनी हो रही consumption में 25 old consumption क्या थी 125 denominator में 100 से multiply किया 20% इसका भी answer आ गया अगर आपका ये question बिना इस solution को देखे solve हो गया तो यानि आपको ये concept totally clear हो गया अब आते है next question पर एक लड़की है रादा उसने क्या किया उसने कहा कि इस महीने वो अपनी 25% salary तो save करेगी ही करेगी पट कुछ न कुछ चीज़े महेंगी होगी या उसको कुछ समान खरीदना पड़ा जिसकी वज़ए से उसकी जो वो जो उसने जो decide किया था 25% वो उतना न पिछली वीडियो में question करवाया था similar question था कि एक वो लड़की थी जिसने NGO में donate करने का सोचा था पर उस donate करने के time उसने क्या किया कि original नहीं दिया उसने 75% ही दिया जो उसने decide किया था बिलकुल वैसा question है इस वीडियो को pause करो और इस question को try करो यह definitely बन जाएगा जिन जिन इसमें से 25 units वो दे देगी पर अब हमने क्या assume किया है तो हम 2500 पर काम नहीं कर सकते 2500 एक exact figure है हम काम करेंगे percentage पर और हमें दिख रहा है कि जो उसने assume किया था यानि कि 25 units देने के save करने के assume किये थे अब वो उसका सिरफ 40% ही save कर पा रही है यानि वो अब सिरफ 10 units ही save कर पा रह रही है तो वो expenditure कितना लगा रही होगी 90 units यह था new section वैसे पुरानी में देखें अगर उसने decide किया था कि वो 25 units save करेगी तो वो expenditure कितने units का करेगी 75 units का वही चीज मैंने यहां पर लिखी है अब इन्होंने question में पूछा है what percent हर expenditure was increased old expenditure आपको दिख रहे है 75 है new expenditure आपको दिख 90 है यानि कि 15 units का increase हुआ है उसके expenditure में वही 15 हमने numerator में लिखा 75 हमने denominator में लिखा 100 से multiply किया और हमारा answer आगया 20 percent यह रहा next question यह एक बिलकुल नया pattern है यह है votes और election based question है इसके मैं आपको दो question कराऊंगा और आपको इसके भी concept totally clear हो जाएंगे अगर आपने पहले कभी यह question की है तो एक बार इस question को try कीजिए अगर आपने नहीं की है तो मैं आपको इसका solution अभी दिखाने जा रहा हूँ सबसे पहले बात करते है question है क्या है दो candidates के बीच election थी 11 1 by 9% voters ने तो vote ही नहीं दिया उनने का हमें vote ही नहीं देना हमें बुरोसा ही नहीं किसी पर ठीक है तो next जो थे जिन 12 1 by 2 voters ने vote दिया वो फरजी थे वो suppose कर लो कुछ भी हो सकता है वो दो बार vote देने आ गई या फिर उ और की identity के थुरू उनने vote दे दिया वो invalid होगे वोट उनने डाले पर in the end वो invalid होगे अब जो बचा हुआ vote होगा हमें सिरफ उस पर काम करना है इधरे नहीं लिख है winner won the election getting 60% of valid votes वो जो 11 1 by 9 को और 12 1 by 2 को निकालने के बाद बचे ठीक है and won by 7000 votes इस line का बहुत importance है won by 7000 votes यानि की इसका मतलब क्या हुआ आपके और आपके friend दोनोंने suppose कर लीजी एक exam दिये और आप कहते हो कि मैंने मेरा जो exam है उससे मेरे marks जो है 70 जाद है यही चीज आगी जो winner जिसने ये जीता है election जीती है उसके votes loser से 7000 जादा है ठीक है यह 7060% से आप confuse मत कर देना यह जादा की बात चल रही है यानि winner minus loser की बात चल रही है यह आगी exact figure जिसको हम end में compare करेंगे पूरा question हम assumption पर ही करेंगे एक बड़ ट्राइ करो यह question अब मैं आपको इसका answer दिखाने जा रहा हूँ यह रहा इसका answer अच्छा आपने देखा होगा अभी तक हमने हर चीज start की 100 units assume कि हम इसमें 100 units ले सकते थे बिलकुल ले सकते थे पर वो क्या हमारी calculations को थोड़ा messy कर देता क्योंकि 11 1 by 9% आपको first video में याद होगा मैंने fraction value learn करने थी तो 11 1 by 9% होता है 1 by 9 जब आप 100 को 9 से divide करोगे वो एक नई fraction आजएगी और fraction को solve करना आगे आगे मुश्किल होता जाएगा तो इसी question के through मैं आपको बताऊंगा कि जो हम 100 लेते हैं हम उसके अजलावा कोई और number भी ले सकते हैं आपको वो number कैसे लेना है वो आप decide करेंग और उसका लेने का तरीका मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ आपने देखा आपको इस question में दो जगा percentage दीए एक 11 1 by 9% एक 12 1 by 2% अब आपको बता है 11 1 by 9% की fraction value है 1 by 9 12 1 by 2% की fraction value है 1 by 8 अब आप एक ऐसा number लोगे जो इस 9 और 8 का multiple होगा ताकि in future आपको उस number को divide करना पड़े इन fraction से ठीक है तो आपका एक exact figure आजाए आपको fraction में काम ना करना पड़े फर्दर ठीक है तो हमने क्या किया 98 को multiply करती है 720 आगे 72 आगे हमारे पास एक LCM तो हमने क्या किया 720 10 से multiply किया और 720 वोटर से assume कर लिए कि total वोटर से 720 अब आगे चलते है left side में देखिए total voter हमने 720 assume किया उन्होंने का 1 by 9 ने तो vote ही नहीं दिया जब आप 720 को 1 by 9 से multiply करेंगे आपके पास आजागा 80 यानि कि 720 में से 80 voters थे जिन्होंने vote ही नहीं दिया फिर बचे कितने 640 बचे जिन्होंने vote किया अभी question या खतम नहीं हो उन्होंने आगे invalid की भी बा इसमें से 80 और निकल गए जिनके vote थे invalid अब valid कितने बचे 560 बचे हमार पास valid अब उन्होंने क्या कहा कि जो winner है invalid votes में से यानि इन 560 votes में से winner को मिले है 60% तो loser को कितने मिले होंगे 40% जब इनको ratio में convert करेंगे तो आजेगा winner के पास अगर 3 units vote आए है तो loser के पास 2 unit vote आए है अब हम इन दोनों को sum करें तो 3 plus 2 होता है 5 5 को हम 560 से compare करेंगे 1 की value आजेगी हमार पास 112 अब ये 1 की value जो हमने starting में 720 लिया उसके लिए नहीं है ध्यान रखना ये 1 की value सिर्फ इस 560 के लिए है क्योंकि हमने 560 को 3 is to 2 की ratio में divide की है तो हम 1 की value डालेंगे अब एक और चीज ह या तो हम 112 को 3 से multiply करें हमें winner के votes पता चलेंगे 2 को 112 से multiply करें हमें loser के votes पता चलेंगे या फिर उन्होंने question में क्या कहा है कि जो जीता है जो winner है वो 7000 votes से जीता है यानि कि winner minus loser क्या है 7000 votes valid votes की बात चल रही है तो इनको ऐसा करते हैं हम कि ratio में ही minus कर देते हैं क्यों पहले हम 3 से 112 को 3 से multiply करें 2 से multiply करें फिर minus करें आ जाके वही चीज़ आईगी तो उसके बजाए हमने 3 और 2 को सीधा सीधा ही minus कर दिया तो हमारे पास क्या आया कि जो winner के votes है वो 1 unit ज्यादा है loser से और 1 unit की value क्या है यहां पर 112 यह अभी 560 की ही बात चल रही है अब यहां right side में votes हैं जिसकी exact value हमें 7,000 दी गई है ठीक है मैंने आपको अभी अभी question में बताया यह जो 112 था यह सिरफ 560 के लिए था यह overall votes के लिए नहीं था तो यह 112 हमने 3 minus 2 करके 1 को value दी 112 की और 112 units को हमने exact value दी 7,000 की क्योंकि winner जो है वो loser से 7,000 votes से जीता है तो 1 की value क्या आ जाएगी इसम में 7,000 by 12 अब यह वाली जो 1 की value है न हम यह 720 के लिए यूज कर सकते हैं ठीक है total voters कितने थे 720 अब हमने 720 को 7,000 by 112 से multiply किया हमारा answer आ गया total voters थे 45,000 इस पूरी statement में सिरफ एक confuse करना वाले point यही था चो यहाँ पे हमने 1 की value 112 निकाली ठीक है इसके लाबावा और कोई point नहीं थ पाउस कीजिए वापीस जाइए दोबारा सुनिए समझ आपको आ जाएगी next question पर चलते हैं in an election between two candidates 10% voters ने vote ही नहीं दिया 60 votes invalid declared हो गए पिछले question में भी जो invalid declared हो थे वह भी percentage थी पर इसमें exact value है तो यह है इन दोनों question का difference जिसके वैसे पूरा question ही change हो जाएगा पर हम same method से कैस करना इस question को solve वो देखेंगे next line है कि the winning candidate score 40% of total votes पिछले question में valid votes की बात की थी इसमें total votes की बात की है and he won the election by 308 votes by का मतलब winner और loser का difference होगा और वो difference की exact value है 308 find total number of voters अब देखिए इसमें कोई messy सी percentage नहीं है एक 47 है पर वो आगे जाके वो end में है कि winning जो total voters है उसका 47% लेना है त इस question में हम 100 से शुरू का सकते है question को हमने question किया let total number of voters भी 100 जिन्होंने vote नहीं दिया वो 10 आगे जिन्होंने vote दिया वो 90 आगे अब उन्होंने क्या कहा 90% vote में से 60 60 एक exact figure है 90% vote में से 60 जो थे वो invalid थे तो valid क्या होंगे 90% minus 60 यह होंगे valid post अब एक चीज़ देखिए उन्होंन 50% दिये गए है अब एक चीज़ देखिए जो विनर को जो वोट मिले होंगे वह valid वोट ही होंगे वह total के जो invalid वाला portion है उससे तो उठाके उसको वोट दिये नहीं होंगे तो देखा जाए तो हम valid वोट की ही बात कर रहे हैं बस उन्होंने आपको थोड़ा सब confuse करनी के 47% माइनस कर देंगे ठीक है और लूजर के आ जाएंगे 43% माइनस 60 60 exact figure है 47 और 43 जो है वो है percentages अब उन्होंने question में एक और चीज़ कही है कि winner जो है वो लूजर से जीता है 308 वोट से जो कि मैंने यहां पर आपको दिखाया है clearly तो यह सब करने के बाद हमें क्या दिख गा is equals to 308 votes वही चीज़ हमने लिखी जब हम इसको solve करेंगे हमारे पास आ जाएगा 4% की value 248 अगर हमारे पास 4% की value 248 है तो हम 100% की value निकाल सकते हैं बिलकुल 248 को 4 से divide के और 100 से multiply कर दिया तो यानि हमारे पास total voters आगे 6200 इस way में यह question उस उस पिछले question से अलग था क्योंकि कि हमने उसमें percentages में काम किया और हमारा question easily solve होता गया इसमें एक exact figure आगी थी जिसके वज़े से हम diagram में ही values नहीं निकाल पाए हमें end में equation में value निकालनी पड़ी इसी के साथ हमारा percentage chapter के सारे concept खतम होते हैं और आज हमारा finally percentage chapter खतम हो जाता है प्लीज आप हमारे चैनल को like कीजिए subscribe कीजिए share कीजिए thank you